हलो फ्रेंड्स डेनिल क्लासेज में आपका स्वागत है दोस्तों आज 5 जनवरी 2022 का करंट अफेड देखे चलेंगे टोप 10 क्योशन्स देखे चलेंगे जो जो इंपोर्टेंट है सारा सब कुछ देखे चलेंगे चार जनवरी को जो करंट अफेर करवाये था उसकी पीडियेफ आपको डेनिल क्लासेज के टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी वहां से आप पीडियेफ देख सकते हैं और चेक कर सकते हैं पिसली सारी पीडियेफ आपको में वहीं प्रोवाइड करवाता हूँ तो आप जोइन करें वहाँ पे PDF आप ले सकते हैं आज के टोप 10 क्योशन हम देख लेते हैं इंपोर्टेंट क्योशन है अच्छे से आपको ध्यान रखने हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रशन है कि हाली में कौन सी कंपनी तीन ट्रिलियन डॉलर बाजार मुले वाली कंपनी बन गई है इसकी बाजार पुझी भारत ब्रीटेन और फ्रांस देशों की जीडीपी से भी ज़्यादा हो गई है 1936 में शुरू हुई एपल ने 45 साल में उपलबदी हासिल की है एपल का हेड़कॉर्टर कहा है केलिफोर्निया में है सीयो कौन है टिम कुगिस के सीयो है ये सारी डिटेल दियान रखनी एक्जाम के लिए इंपोटेंट है और दोस्तों वीडियो को आपको जीतना होसके शेयर जरूर करना है करन्ट हपेर की क्लास हर सुबह 7 बज़े आपको अविलेबल हो जाएगी तो सबी को पता लगना चाहिए कि आप हर सुबह 7 बज़े करन्ट हपेर कहां से पढ़ सकते हैं इसलिए आपके फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें कोई भी न्यू वीडियो आएगा आपको तुरंट उसकी अपडेट मिल जाएगी अगला प्रशन है कि हाली में राजस्तान परेटन विभागने कितने एथियासिक परेटक स्टलों पर लाइट एंड साउंड शोर शुरू करने की तैयारी कर ली है लाइट एंड शाउंड सो यहां पर शुरू होगा यह टोटल पांच इस्तल है पांच इस्तल है आपको ध्यान रखना है भरतपुर का लोहागड कुंभलगड उद्यपुर के परताब गोरों के अंदर जुन जुनों के खेतड़ी में वियकाने निमियोजिम और चित्तोडगड के सावलियाजे में लाइट एंड शाउंड सो शुरू होने वाला है अब इसमें ध्यान रखना है कि जो शुरुआत के दो इस्तान है एक तो भरतपुर के खेतड़ी में यहाँ पे जो लाइट एंड शाउंड सो है उसका जो वे आएगा वो राजस्तान सरकार वहन करेगी और बाकी के जो तीन है उसका केंदर सरकार वहन करेगी आपको ध्यान रखना है दो इस्तान भरतपुर के खेतड़ी में कौन करेगी राजस्तान सरकार करेगी और बाकी के तीन में केंदर सरकार वहन करेगी ये भी आपको ध्यान रखना है अगला प्रशन है कि हाली में केंदरी मंत्री नितिन गडगरी ने पुस्तक बिल्डिंग ब्रीजेज शेपिंग दे फ्यूचर पुस्तक का वीमोचन किया इसके लेखा के कौन है आपको बताना है इस पुस्तक के लेखा कौन है वेभव डांगे हैं सचीदान्द जोसी हैं एव एव दोनों है इनमें से कोई नहीं कौन है तो वेभव डांगे और सचीदान्द जोसी इनकी पुस्तक आपको ध्यान रखना है पुस्तर का नाम है Building Bridges Shaping the Future अच्छे से ध्यान रखना है important है क्योंकि बुक्स से सम्मधित प्रिशन एक्जाम में ज्यादा पुछे जाते हैं इसलिए आपको ध्यान रखना है और current का question है तो एक्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा अगला प्रशन इस्टार लगे लेना बहुत ज्यादा important रहने वाला है S.B.I.N.A. I.M.P.S. के माद्यम से ट्रांजेक्शन की सीमा 2,00,000 रुपे से बढ़ा कर कितने रुपे कर दी है 2,00,000 से बढ़ा कर कितनी कर दी है 2,00,000 से बढ़ा गर 5,00,000 रुपे कर दी है S.B.I.N.A. I.M.P.S. immediate payment service के माद्यम से ट्रांजेक्शन की सीमा 2,00,000 रुपे से बढ़ा गर 5,00,000 रुपे कर दी है यह नियम एक फरवरी 2022 से लागू होगा S.B.I.A. की स्तापना कब होई थी 1,05,000 रुपे इसका मुख्याले कहा है मुंबई में इसका मुख्याले धान रखना है और चेर्मेन पुछे तो दिनेस कुमार खारा इसके चेर्मेन है S.B.I.A. के परत्वम चेर्मेन जोन मताई थे यह भी आपको ध्यान रखना है अगला परशन है हाली में भारते मूल की किस मैला ने अंटार्टी का फत्यकर इथियास रचा है कौन मैला हैं जिनों ने अंटार्टी का फत्यकर इथियास रच दिया आपको पताना है तो हरप्रीत चंडी है हरप्रीत चंडी इसका अंसर हो जाएगा ब्रिटी सेना की पहली मेला सिक केप्टेन हर प्रीत चंडी ने दक्षिन धुरूपर फते कर इत्यास रचा है इन्होंने 11,265 किलोमेटर लंबी यात्रा 41 दिनों में पूरी की है ये पोलर प्रीत के नाम से मशुहूर है ध्यान दखना है अगला है कि गनतेंतर द्योय समारों में राजपत पर राजस्तान की किस कला की परदशनी आयोजित की जाएगी आपको बताना है तो पिछवाई कला की की जाएगी आपको ध्यान रगना उप्शन सही हो जाएगा हाली में कलपना चावला अंतरिक्ष विज्यान अनुसंदान के अंदर का उदगटन किस ने किया है तो राजपना शिंग ने किया है आपको ध्यान रगना है राजपना शिंग ने किया है अगला है कि हाली में यूरोपिया संग की परिशत की देख्षता किस देश ने संभाली है यूरोपिया संग की परिशत की देख्षता संभाली है किस देश ने संभाली है तो फ्रांस ने संभाली है फ्रांस ने संभाली है फ्रांस की राधधनी क्या है पेरिस फ्रांस की राधधनी है करंसी क्या है यूरोपियन संग में आता है तो इसकी करंसी यूरो है यूरो इसकी करंसी है राष्ट्रपती कौन है तो इमेनियल मेक्रो यहां के राष्ट्रपती है इमेनियल मेक्रो आंसर हो जाएगा अगला है कि ONGC की पहली महिला देख्ष के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ONGC की पहली महिला देख्ष कौन बन गई आपको बनाना है तो अलका मित्तल बन गई हैं अलका मित्तल इसका उत्तर हो जाएगा इन्हें भारत के सबसे बड़े तेलव गेस उत्पादग ONGC का चेर्मेन वेव एमडी न्यूक्त किया गया है ONGC का मतलब हो जाएगा फुल फॉम हो जाएगी O.A.L.N. नेचुरल गेस कोर्पोरेशन मुख्याले कहा है नई दिल्ली में इसका मुख्याले है वर्तमान में शिरी हरदीव सिंग पूरी पेट्रोलेम और प्राकृतिक गेस मंतरी है ये भी आपको ध्यान रगना है अंतीम प्रशन है जो आपसे एक्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा हिंदी नाटक समराट अशो के लिए किसे साहिते का अदमी पूरुस्कार दिया गया हिंदी नाटक के लिए पूछा है मिठेश निर्मई तो आपको पता है राजस्तानी के लिए है नमीता गोखले अंग्रेजी के लिए है दया परकास सीना इसका उत्तर हो जाएगा तो ये टोप टेन हमारे प्रशन हो गए इनको एक बार वापस अच्छे से देखे रिपीट करना अच्छे से इनको याद करना है पीडियाप आपको पता है डेनिल क्लासेज के टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी पिछले जो हमने दस करेंट अफेर क्योशन देखे तो उनका हमें रिपीट करवा देता हूँ आपको ताकि वो भी आपके अच्छे से ध्यान हो जाए पिछली बार हमने देखा था चार जनवरी के करेंट हैवेर में कि विश्व ब्रेल दिवस किस तिथी को मनाया जाता है तो विश्व ब्रेल दिवस चार जनवरी को मनाया जाता है हमने बात की थी यह दिन द्रश्टी भादित लोगों के लिए ब्रेल लीपी विक्सित करने वाले लुइस ब्रेल की जैन्ती के रूप में मनाया जाता है इनका जनम 4 जनुवरी 1809 को हुआ था अगला था कि हाली में जारी बेरोजगारी की ओल इंडिया रेंकिंग में सरवादिक बेरोजगारी भारत के किस राज्ये में रही सरवादिक बात करेंगे तो हरियाना दूसरे नमबर पे बात करेंगे तो राजस्तान उत्तर हो जाएगा अगला था कि हाली में राजस्तान सरकार स्वास्त योजना RGHS के तहट सरकारी सेवा में कारियरत भूतपुर्व सेनेक एवन उनकी पत्नियों का तीन लाग तक का इलाज फ्री कर दिया गया है RGHS का शाब्दिक अर्थ क्या है राजस्तान गवर्मेंट हेल्थ स्कीम है हाली में दुनिया का सबसे बड़ा मेट्रो नेट्रो के कौन बन गया है शंगाई मेट्रो बन गया है शंगाई फर्स्ट नंबर पर है दूसरे पर बात करेंगे तो बीजिंग हो जाएगा और 30 रुपे बात करेंगे तो दिल्ली मेट्रो हमारा हो जाएगा अगला है कि हाली में किस देश के किर्केटर मुहमद हफीज ने इंटरनेशनल किर्केटर से सन्यास लेने की गोसना की है तो ये पाकिस्तान के किर्केटर हैं मुहमद हफीज पाकिस्तान के किर्केटर हैं हाली में भारत की पहली इंटेलीजेंट रोड 40 लाख रुपे की लागत से कहां बनने जा रही है पंजाब में बनने जा रही है most important है इस्टार लगा लेना मुहाली एरपोर्ट को जाने वाली 10 किलोमेटर की इस रोड को आई आई टी रूड की स्पेशल सेंसर से लेज करेगी पंजाब की राज़ानी चंडी के ढ़ह और यहां के मुख्यमुंती च्वरणजी सिंग चंडी है ध्यानखना है हाली में चितोड का दुर्ग 2022 में लगवग 11,800 करोड रुपे के निवेश के लिए चर्चा में रहा यह दुर्ग किन दो नदियों के संगम पर है गंबीरी वए बेडच नदियों के संगम पर है तमिल नडू को नहीं होगा बाकी सब को होगा इस परियोजना की एनुमानी तलागत करीब एक लाख करोड रुपे बताई जा रही है इस परियोजना से उत्तर परदेश, राजस्तान, गुजरात, हरियाना को सबसे अधिक लाव होगा आपको ध्यान रखना है भारत नेपाज सीमा पर बहने वाली शारदा नडी को यमुना नडीश ने जोड़ा जाएगा फिर अगला परशन है कि देश की पहली लीथियम रिफाइनरी कहां इस्तापित की जाएगी तो गुजरात में स्तापित की जाएगी गुजरात इसका उत्तर हो जाएगा गुजरात की राधधनी क्या है गांधी नेगर गुजरात की राधधनी है मुख्यमंत्री पुछे तो बुपेंदर पटेल यहां के मुख्यमंत्री हो जाएगे अगला है कि कौन सा राज्ये लकडी के चुले की जगे 100% LPG उपयोग करने वाला देश का पहला राज्ये बन गया है कौन सा बन गया है हिमाचल परदेश बन गया है हिमाचल परदेश इसका आंसर हो जाएगा राजधानी पूछे तो ग्रिश्यम कालिल शिमला है और शीत कालिल धरमशाला है आपको ध्यान रखना है मुख्यमंतरी जेराम ठाकूर है मुख्यमंतरी कौन है जेराम ठाकूर है हाली में 20 वा विजे हरारी ट्रोफी 2021-22 हिमाचल परदेश नहीं जीता है ये भी आपको ध्यान रखना है तो ये 4 जनवरी 5 जनवरी करन्ट अफेर हो गया अच्छे से इनको रिपीट कर लो अच्छे से ही याद कर लो ताकि करन्ट अफेर का आपके एक साथ बर्डन आए दीरे दीरे करके चलोगे करन्ट अफेर दीबेस्ट हो जाएगा और दोस्तों ये करन्ट अफेर में आपके अच्छे नंबर आगे थोड़ा थोड़ा कर लिया तो आप बाकी सबजेक्ट को भी टाइम दे पाओगे दस-दस मिनट डेली दोगे तो बाकी को भी अच्छे से आप टाइम दे पाओगे इस वीडियो को आपको जितना होस के शेर जरूर करना है वीडियो लाइक करें डेनिल क्लासे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि कोई भी नियो प्रेट आए आपको तुरंत मिल जाए धन्यवाद